हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? तो आज हम लोग सिक्स यूनिट अपनी जो टॉपिक था हमारा interrupt and exception का, उसको कोशिश करेंगे कंप्लीट करने की। सही है। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने इंटरप्ट और exception क्या होते हैं ये डिस्कस किया था, फिर उसको उसमें टाइप्स उसके डिस्कस किए थे, मास्केबल नॉन मास्केबल interrupts, है ना, वो सारी चीज़ें हमारे पास लास्ट लेक्चर में थी। अगर नहीं देखी वीडियो तो जाके देख लो पहले, ठीक है, उसके बाद फिर आगे की बात करेंगे, ठीक है। तो आज हमारा टॉपिक है वो है कि processing and handling and interrupts, ठीक है, कि अगर इंटरप्ट आती है तो उसका प्रोसीजर क्या होगा उसको हैंडल करने का, ठीक है। जैसे हमारे पास टास्क स्विचिंग का एक प्रोसेसर था, प्रोसीजर था ना, कि अब एक टास्क, एक टास्क से दूसरे टास्क में हमें स्विच करना है, तो बहुत सारे चीजें हम लोगों को करनी पड़ती। पहले जितना यहाँ का चीज है वो सब यहाँ डेटा यहाँ पे स्टोर करना पड़ेगा, वहां का डेटा लोड करना पड़ेगा, फिर प्रोग्राम हमारा एग्जीक्यूट होता था। सेम वे में लगभग अप्रोक्सीमेटली हमारे पास इंटरप्ट की हैंडलिंग होती है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कौन कौन से स्टेप है। टोटल हमारे पास पांच स्टेप है, ज्यादा नहीं है, ठीक है। कितने स्टेप है? पांच स्टेप है। अगर वो पांच स्टेप आप करेक्टली लिख करके आ रहे हैं तो आपको हैंडलिंग एंड इंटरप्ट वाले क्वेश्चन में फुल मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो पांच स्टेप क्या है, चलो देखते हैं। तो पांच स्टेप में फर्स्ट चीज ये कि whenever whenever an INT instruction is sensed, the 80386 microprocessor will first push the flags onto the stack. जब भी हमारे पास इंटरप्ट इंस्ट्रक्शन आएगी, ठीक है, तो सबसे पहले क्या होगा, ये इंटरप्ट बाहर से आएगी तो सबसे पहले जो फ्लैग्स हैं उसको वो स्टैक में स्टोर करेगा, जिससे कि microprocessor की करंट स्टेट है उसके बारे में फ्लैग्स हमें इंफॉर्मेशन देते हैं, तो ये जो करंट स्टेट है वो हमारे पास स्टोर हो जाए स्टैक में, ठीक है। उसके बाद then processor will clear the trace flag and interrupt enable flag. मैंने बताया था जब भी प्रोसेसर इंटरप्ट को हैंडलिंग देने करने जाता है तो पहले वो क्या करता है, जो इंटरप्ट अनेबल फ्लैग होता है उसको जीरो कर देता है, ठीक है। अब इसने करंट फ्लैग रजिस्टर की वैल्यू हमारे पास स्टोर कर ली स्टैक में, ठीक है, तो ये वाला स्टैक स्टोर हो गया। अब जो हमारा ई फ्लैग है ऊपर ऑलरेडी, उसमें ये इंटरप्ट फ्लैग की वैल्यू कर देगा जीरो, ठीक है, जिससे कि और कोई इंटरप्ट जो है हमारे पास ना आए अभी, क्योंकि हम लोग इसको सर्विस दे रहे हैं इस वाले इंटरप्ट को, ठीक है। तो उसके बाद फिर the processor then the contents of CS and IP are pushed onto the stack. जो इस वक्त में हमारे पास सीएस और आईपी के कंटेंट्स हैं, क्योंकि वापस जब हम इंटरप्ट को हैंडल करके वापस आएंगे तो हमें यहीं से प्रोग्राम एग्जीक्यूट करना है, तो फिर इसके कंटेंट्स को भी वो स्टैक में वापस से स्टोर कर देगा, मतलब वापस से नहीं, स्टैक में पुश करेगा, जब आएगा तो इसको वापस चाहिए, ठीक है। उसके बाद then an 8 bit vector is supplied to 80386 which identifies the appropriate entry in the interrupt table. जो 8 बिट का वेक्टर है ये अब हमें बताएगा कि हमें कौन सी इंटरप्ट लेनी है। 8 बिट का वेक्टर क्यों है? 8 बिट का वेक्टर क्यों है? क्योंकि 8 बिट के कितने कॉम्बिनेशन हो सकते हैं? अगर 8 बिट का 8 बिट है हमारे पास, इसमें मैक्सिमम कितने कॉम्बिनेशन होंगे बताओ? 256, 2 to the power 8, तो टोटल 256 कॉम्बिनेशन हमारे पास हो सकते हैं। और हमारे पास interrupts कितनी है? 256। तो 256 को interrupts को आइडेंटिफाई करने के लिए एटलीस्ट हमारे पास 8 बिट का नंबर होना चाहिए, सही है। तो वो 8 बिट का नंबर हम लोग देंगे, ठीक है। अब ये जो 8 बिट का नंबर होगा।
ठीक है, चलो उसको अभी IDT में डिस्कस करेंगे। बहरहाल एक 8 बिट का नंबर हमें मिलेगा जिससे हमें इंटरप्ट पता चलेगी कौन सी इंटरप्ट एग्जीक्यूट करनी है, इंटरप्ट 0, इंटरप्ट 1, इंटरप्ट 2 जो भी है, ठीक है। अब ये जो 8 बिट का नंबर है ये अलग-अलग तरीके से हम लोग प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। The table contains the starting address of the interrupt service routine, मतलब टेबल में से ये 8 बिट के एड्रेस से हम लोग, अच्छा बाद में आएगा, तो ये जो 8 बिट का इंटरप्ट वेक्टर है ये हम लोग अलग-अलग तरीके से सप्लाई कर सकते हैं। एक्सेप्शन जो है इंटरप्ट वेक्टर ये इंटरनली देता है, जो अपने आप जो एरर जनरेट हो रहे हैं, जैसे डिवाइड बाय जीरो एरर जनरेट हुआ तो अपने आप उसने बताया कि आपको इंटरप्ट जीरो के ऊपर, इंटरप्ट जीरो पे जाना है, सही है। तो जो एक्सेप्शन इंटरनली जनरेट हो रहे हैं वो अपने आप आपको अपने आप जो है हमें इंटरप्ट का एड्रेस देते हैं, ठीक है। उसके अलावा सॉफ्टवेयर जो इंस्ट्रक्शन है I N T zero, I N T twenty one H, I N T sixteen, I N T three, तो उसमें हम लोग दे रहे हैं इंटरप्ट। तो I N T twenty one क्या है, ये 21 वो 8 बिट का वेक्टर है जो हम प्रोवाइड कर रहे हैं, सही है। तो जो सॉफ्टवेयर इंटरप्ट होती है उसमें हम लोग देते हैं इंस्ट्रक्शन में वो जो 8 बिट का वेक्टर है कि कौन सा इंटरप्ट आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। Maskable hardware interrupt supply 8 bit vector via the interrupt acknowledge bus sequence. जो I N T R pin थी हमारी, जब उस पर हम लोग देते थे इंटरप्ट आती थी तो हम इंटरप्ट एक्नॉलेज सिग्नल देते थे, फिर वहां से वो एड्रेस आता था, वो जो एड्रेस था वही 8 बिट का वेक्टर आता है वो, जिससे बताता है कौन सी इंटरप्ट हमें सेलेक्ट करके चलानी, ठीक है। और एनएमआई का फिक्स वेक्टर होता है। Non maskable hardware interrupt are assign to interrupt vector 2, sorry ये यहाँ पे लोगो आ गया टू छुप के, लेकिन दिख रहा होगा तुम लोग गौर से देखोगे यहाँ पे 2 लिखा हुआ है, सही। तो जो हमारे पास नॉन मास्केबल इंटरप्ट है उसका फिक्स वेक्टर है वो वेक्टर 2 है, तो यहाँ भी अप्लाइड है, समझ आए। तो हमें हर <clears throat> जितनी भी तरीके से एक्सेप्शन और इंटरप्ट्स आ रही है तो हर के हर एक के लिए हमें क्या चाहिए, एक इंटरप्ट टेबल की एक एंट्री चाहिए, कौन सी इंटरप्ट हमें रन करनी है। तो वो जो इंटरप्ट है वो अलग अलग तरीके से हम लोग दे रहे हैं, ठीक है। जो इंटरनली जनरेटेड एक्सेप्शन है वो खुद बता रहे हैं कौन सा एरर है, उसकी कौन सी इंटरप्ट आपको रन करनी है, सही है। जो एरर आएगा वो वाली इंटरप्ट रन करनी है। एनएमआई फिक्स है कि इंटरप्ट 2 पे ही जाना है इसको, तो जब भी आएगी। फिर जो सॉफ्टवेयर इंटरप्ट है उसमें हम लोग टाइप कर रहे हैं वहां पे number I N T twenty one, I N T ten, I N T two, I N T three, जो भी हम लोग टाइप कर रहे हैं तो वो नंबर हमारा वेक्टर है, 8 बिट का वेक्टर। और उसके अलावा जो हमारे पास I N T R pin पे आ रही है उसमें हम लोग जब इंटरप्ट एक्नॉलेज सीक्वेंस स्टार्ट करते हैं तब हमें वहां से वो 8 बिट का वेक्टर मिलता है। समझ में आया चार तरीके से कैसे हम लोग को वेक्टर मिल रहा है, यहाँ पे हम लोग इंटरप्ट सिलेक्शन कैसे कर रहे हैं वहां से, ठीक है। देखो ये सारे के सारे इंटरप्ट Descriptors जो होते हैं, मतलब सारे के सारे जो इंटरप्ट्स हैं 0 से लेकर 256 तक, तो हर इंटरप्ट क्या है एक्चुअली, हर आईएसआर एक रूटीन है, इंटरप्ट सर्विस रूटीन। तो क्या है, हर हर एक कोड है, है ना, हर एक आईएसआर एक कोड है, कोड सेगमेंट है, ऐसे समझ सकते हैं। और हर सेगमेंट का एक क्या होता है, हर सेगमेंट का एक डिस्क्रिप्टर होता है। तो यहाँ हर इंटरप्ट के लिए एक इंटरप्ट डिस्क्रिप्टर है, और ये डिस्क्रिप्टर कहाँ है, इंटरप्ट डिस्क्रिप्टर टेबल में, है ना। इन सारे 256 इंटरप्ट के डिस्क्रिप्टर कहां पर है, इंटरप्ट डिस्क्रिप्टर टेबल के अंदर, ठीक है। तो इंटरप्ट डिस्क्रिप्टर टेबल में हमारे पास 256 एंट्रीज है, सही है। अब।
अब मुझे बताओ, देखो प्लीज बताना जरूर, देखो डोंट डिसअपॉइंट मी, इतना तुम लोग पढ़ चुके हो, मुझे पूरी उम्मीद है कि तुम्हें ये, तुम इस क्वेश्चन का आंसर जरूर दे पाओगे, ठीक है। हर एक डिस्क्रिप्टर कितने बाइट का होता है? जो एक डिस्क्रिप्टर था उसका साइज क्या था? सारे डिस्क्रिप्टर का, चाहे वो कोड मतलब चाहे वो सेगमेंट डिस्क्रिप्टर हो, टास्क गेट डिस्क्रिप्टर हो, टीएसएस डिस्क्रिप्टर हो, जितने भी डिस्क्रिप्टर थे सारे सारे हमारे सेम साइज के थे। और वो साइज क्या था? यस, 64 बिट्स, यानी 8 बाइट्स का था हमारे पास, है ना। तो हमारे पास 8 बाइट्स का एक डिस्क्रिप्टर था, याद है डिस्क्रिप्टर हम लोग आते ऐसे रेक्टेंगल शेप में 16 16 16 16 16 4 था 64, है ना। ऊपर बेस एड्रेस इधर होता था, सॉरी अगर ऐसे तुम लोग कैसे देख रहे हो पता नहीं, बहरहाल अगर हम लोग राइट से राइट टू लेफ्ट चले तो पहले लिमिट होती थी, फिर बेस एड्रेस होता था, फिर इस बेस एड्रेस के नीचे 8 बिट का बेस एड्रेस होता था, और इस लिमिट के बीचे नीचे एक जो, जो है बेस, अ, 8 बिट का बेस, बेस एड्रेस होता था। कुछ जगह पे लिमिट नहीं थी हमारे पास, जैसे टास्क गेट में नहीं थी और पेज वगैरह जिसमें भी नहीं थी, बहरहाल ज-, कुछ डिस्क्रिप्टर्स में हमारे पास लिमिट नहीं थी, लेकिन बेस एड्रेस हर जगह था हमारे पास, ठीक है। तो ये डिस्क्रिप्टर हमारे पास हमेशा कितने बिट का होगा? 64 बिट का, यानी 8 बाइट्स का था हमारे पास हर डिस्क्रिप्टर, ठीक है, वेरी गुड। तो अब ये देखो कि हमारे पास इंटरप्ट डिस्क्रिप्टर टेबल है, इसका एक बेस एड्रेस होगा, ठीक है। उस बेस एड्रेस से कौन सा इंटरप्ट डिस्क्रिप्टर शुरू हो रहा होगा? I N T zero वाला, है ना। जो भी बेस एड्रेस होगा I N T zero का डिस्क्रिप्टर वहीं पे हमें मिलेगा, उससे 8 बाइट पे। फिर I N T one का डिस्क्रिप्टर कहाँ मिलेगा? अगर 0 पे 0 का मिल रहा है तो I N T one का डिस्क्रिप्टर 1 पे मिलेगा? नहीं मिलेगा 1 पे भाई, यही तो मैं कह रहा हूं, 1 पे नहीं मिलेगा। ये टोटल कितने 8 बाइट का है, तो 0 1 2 3 4 5 6 7, तो अब 1 का जो आएगा वो 8 पे आएगा, ठीक है। फिर 8 9 A B C D E F, फिर जो 2 का आएगा वो 1 0 पे आएगा। समझ आई बात कैसे होगा ये? तो <clears throat> हमारे पास जो हर एक का डिस्क्रिप्टर का जो वो है, क्या बोलते हैं उसको, 1 0 यानी 16 हुआ है ना। तो हर इंटरप्ट का डिस्क्रिप्टर वो अपने से 8 बाद स्टार्ट होगा, सही है। तो हमें अगर पता करना है तो हम क्या करेंगे, सिंपली अगर हमारे पास 1 आया उसमें हम 8 का मल्टीप्लाई कर देंगे, तो 1 का डिस्क्रिप्टर 8 पे है हमारे पास, 3 का डिस्क्रिप्टर 8 3 का 24, 24 पे हमारे पास। समझ में आई बात? तो जो भी हमारे पास 8 बिट का वेक्टर आ रहा है वहां से, उसमें हम 8 बिट का मल्टीप्लाई करके इंटरप्ट वेक्टर टेबल में जाके देखते हैं कि वहां पे हमारे पास वो कौन सा डिस्क्रिप्टर है, सही है। ये चीज लिखने की जरूरत नहीं है, इट्स ओके, जो हमने यहाँ पे लिखा है ये काफी है कि 8 बिट का वेक्टर हमारे पास अप्लाई होता है, जिससे हमें सेलेक्ट करना होता है इंटरप्ट डिस्क्रिप्टर टेबल में कौन सा डिस्क्रिप्टर हमें सेलेक्ट करना है, ठीक है। उस डिस्क्रिप्टर से हमें उस कोड का जो आईएसआर है उसका बेस एड्रेस और उसका स्टार्टिंग मतलब उसका बेस एड्रेस मिलेगा और उसको जो है हम जाकर के एग्जीक्यूट कर लेंगे, सही है। फिर <clears throat> उसमें ऑब्वियसली बात है प्रिविलेज चेक भी होगी वहां पे कि आप उसको यूज कर सकते हैं नहीं कर सकते।
The user supplied interrupt service routine is executed. हमने जाके सेलेक्ट कर लिया इंटरप्ट डिस्क्रिप्टर टेबल, उसके बाद हम आईएसआर कौन लिखता है, हम ही लोग लिखते हैं आईएसआर, ऑब्वियसली बात है। तो जो user supply interrupt service routine है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। उसके बाद फाइनली मैंने क्या बताया था, हर आईएसआर के लास्ट में हमारे पास आईरेट इंस्ट्रक्शन होगी, इंटरप्ट रिटर्न इंस्ट्रक्शन, ठीक है। तो हर उसके क्या बोलते हैं आईएसआर के लास्ट में हमारे पास आईरेट इंस्ट्रक्शन होगी, वो इंस्ट्रक्शन रन होगी आईरेट इंस्ट्रक्शन, और फिर हम लोग क्या करेंगे, वापस से वहीं पर आ जाएँगे जहाँ से हम छोड़ करके गए थे अपने प्रोग्राम को, मतलब हम मतलब microprocessor वापस से वहाँ आ जाएगा जहाँ से उस प्रोग्राम को उसने छोड़ के गया था। तो ये क्या करेगा, अब वापस से फ्लैग रजिस्टर सॉरी स्टैक की वैल्यू, जो पुरानी स्टैक की वैल्यू थी और ईएसपी की वैल्यू थी वो लेगा, जिससे कि वापस से कोड सेगमेंट का इसके पास एड्रेस आ जाए, और वापस से जो फ्लैग रजिस्टर की वैल्यू थी वो जाकर के फ्लैग रजिस्टर में पुट करेगा और फिर अपना प्रोग्राम एग्जीक्यूशन स्टार्ट कर देगा, ठीक है। Old processor state is restored. Processor state restore होने का मतलब क्या है कि वापस से स्टैक सेगमेंट और ईएसपी की वैल्यू वहाँ पर आ जाएगी और फ्लैग रजिस्टर की वैल्यू वहाँ पर आ जाएगी, ठीक है। ये अंडरस्टूड है, ये मैं तुम लोग को क्यों बता रहा हूँ कि वाइवा में ये चीज पूछी जा सकती है कभी, है ना, कि रिस्टोर होने का क्या मतलब है, ठीक है। एग्जाम में आप इतना भी लिख के आएँगे तो भी चलेगा। Program execution resumes the appropriate instruction, ठीक है, जो भी इंस्ट्रक्शन थी वो वहाँ से जिसको छोड़ के वो गया था वहीं से वो एग्जीक्यूशन हमारा स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। क्लियर है कैसे हैंडल होती है इंटरप्ट? मैंने पाँच बताए थे, यहाँ छह स्टेप्स हो गए क्योंकि थोड़ा सा मैंने एक स्टेप को मैंने दो में इलेबोरेट कर दिया, ठीक है। आप चाहें तो एक आध और स्टेप लिख सकते हैं, यहाँ पे लिख दो कि मतलब इसी को सिक्स में सिक्स को दो स्टेप बना दो कि इसमें E S, E S P और स्टैक की वैल्यू पहले आएगी स्टैक सेगमेंट में और ईएसपी में स्टैक से निकाल के, और सॉरी कोड सेगमेंट की वैल्यू सीएस और ईएसपी की वैल्यू स्टैक से निकाल के हम लोग इन रजिस्टर में पुट करेंगे, उसके बाद फ्लैग रजिस्टर की वैल्यू पुट करेंगे, उसके बाद एग्जीक्यूशन स्टार्ट होगा, ठीक है। ये भी आप लोग कर सकते हैं, लेकिन मैंने सिक्स इतने भी तुम लोग लिखते हो तो पाँच मार्क्स में आराम से मिल जाएगा, ज्यादा भी है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। फिर हमारे पास है IDT गेट डिस्क्रिप्टर, ठीक है। आईडीटी मतलब वो इंटरप्ट Descriptors जो है हमारे पास, तो आईडीटी हमारे पास इंटरप्ट डिस्क्रिप्टर टेबल थी, ये मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ लेक्चर में, थर्ड वाले में, लिंक उसका भी डाल दूँगा आ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वो भी चाहे जाकर देख लेना अगर ना, ना याद हो तो। अब ये डिस्क्रिप्टर का फॉर्मेट कैसा होगा, तो जैसा कि हमने बताया कि इंटरप्ट कितने टाइप की थी हमारे पास, टोटल तीन चार टाइप की इंटरप्ट थी हमारे पास, ठीक है। तो <coughs> एक्सेप्शन इंटरप्ट, तो यार एक्सेप्शन का तो सबका सेम ही होता है, लेकिन होता क्या है आईडीटी में हमारे पास तीन चीजें हो सकती हैं। कितनी चीजें हो सकती हैं? तीन चीजें हो सकती हैं हमारे पास आईडीटी में। आईडीटी में देखो, जब हमने टीएसएस डिस्कस किया था तो टीएसएस में हमने टास्क गेट डिस्कस किया था, तो टीएसएस का डिस्क्रिप्टर जो था वो कहाँ पर था? टीएसएस का डिस्क्रिप्टर हमारे पास ग्लोबल डिस्क्रिप्टर टेबल में था, सही है। टीएसएस का डिस्क्रिप्टर, हम लोग टीएसएस को दो तरीके से एक्सेस कर सकते थे, या तो उसको टीएसएस डिस्क्रिप्टर के थ्रू या फिर टास्क गेट डिस्क्रिप्टर के थ्रू। टास्क गेट के थ्रू हम लोग उसको एक्सेस कर सकते थे। तो टास्क गेट Descriptor जो था वो ग्लोबल Descriptor टेबल में नहीं था, वो था हमारे पास लोकल Descriptor टेबल में और इंटरप्ट Descriptor टेबल में। समझ आई बात? तो टीएसएस का Descriptor ग्लोबल Descriptor टेबल में, लेकिन उस टीएसएस को एक्सेस करने के लिए हमारे पास टास्क गेट्स भी होते हैं, जिसमें जिसके थ्रू हम लोग स्पेसिफिक प्रोग्राम को उसका एक्सेस दे सकते हैं। तो टास्क गेट Descriptor हमारे पास IDT में भी होते हैं, ठीक है। तो अगर कोई इंटरप्ट आई ऐसी जो यहाँ पे इंटरप्ट Descriptor टेबल में उस टास्क गेट को पॉइंट कर रही है, ठीक है, तो टास्क गेट का Descriptor होगा, सारे Descriptor 8 बाइट के होते हैं, तो यही इंटरप्ट Descriptor टेबल की जो एंट्री है इन्हीं में से किसी इंटरप्ट 0 2 1 3 कहीं पे भी, मतलब 31 तक, 16 तक तो मुश्किल है, उसके बाद, ठीक है, जो हमारे पास अपनी प्रोग्रामेबल है 100 पे, 200 पे, 95 पे, 43 पे, कहीं पे भी उस Descriptor में हमने टास्क गेट का Descriptor डाल रखा है। तो अब जब हमारी इंटरप्ट आएगी और वो इसको पॉइंट करेगी टास्क गेट वाले Descriptor को, तो अब यहाँ क्या होगा, टास्क स्विच हो जाएगा। समझ आई बात? क्या होगा, टास्क स्विचिंग हो जाएगी अब यहाँ पे, क्योंकि अब ये टास्क गेट Descriptor को एक्सेस कर रहा है। टास्क गेट Descriptor एक्सेस करने का मतलब है कि अब नया टास्क हमें चाहिए, तो नया टास्क जब हमें चाहिए तो इसका मतलब ये वाला टास्क जो अब इसको स्टोर करना पड़ेगा, नए टास्क के साथ स्विच करना पड़ेगा। तो अब क्या होगा, हमारा टास्क स्विचिंग हो गई। तो टास्क स्विचिंग का लेकिन एक फायदा है, फायदा क्या है, मैंने कहीं लिखा है आगे जाकर के, ओके, हाँ, इंटरप्ट प्रोसीजर इंटरप्ट टास्क, चलो ठीक है, आएगा बाद में, अभी उसको डिस्कस करेंगे इंटरप्ट प्रोसीजर और इंटरप्ट टास्क में। अभी तुम लोग इसका फॉर्मेट देख लो बस, IDT गेट Descriptor के फॉर्मेट कैसे होते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास ये इंटरप्ट, ये टास्क गेट है, इंटरप्ट गेट है और ट्रैप गेट है, ये तीन टाइप के Descriptors हमारे पास IDT में होते हैं, ठीक है। देखो बाकी सारी चीजें सेम होती हैं। इसमें क्या होगा, टास्क गेट में, टास्क गेट तो तुम लोग पहले भी टास्क गेट Descriptor देख ही चुके हो टास्क गेट के टाइम पे, कि हमारे पास यहाँ पे सिर्फ सेलेक्टर होता है। ये जो सेलेक्टर होता है ये सेलेक्ट करता है टीएसएस Descriptor का सेलेक्टर होता है कि कौन सा टीएसएस हमें सेलेक्ट करना है ग्लोबल Descriptor टेबल में से, ठीक है। और यहाँ पे हमारे पास इसकी प्रिविलेज लेवल बिट होती है, प्रेजेंट बिट है कि वो है या नहीं है यहाँ पे हमारे पास प्रेजेंट, बाकी इसमें कुछ यूज वूज होता नहीं है, ठीक है। इंटरप्ट गेट में अलबत्ता हमारे पास ऑफसेट एड्रेस होगा, ठीक है, और एक उसमें सेलेक्टर होगा। तो सेलेक्टर जो है वो हमारा जाकर के जो सेगमेंट Descriptor था ये जाके उसको सेलेक्ट करेगा, जो भी कोड सेगमेंट हमें रन करना है यहाँ से उस कोड सेगमेंट को सेलेक्ट करेगा, और यहाँ पे फिर इसका ऑफसेट दिया हुआ होगा, और उस जब कोड सेगमेंट के Descriptor से ये प्रिविलेज लेवल अपनी देके उससे बेस एड्रेस उसका ले लेगा, और फिर उसको चाहिए ऑफसेट कि उस बेस, उस पूरे कोड सेगमेंट में कहाँ से आपको प्रोग्राम अपना रन कर रहा है, कहाँ से आपने उस सेगमेंट में अपना आईएसआर लिखा हुआ है, तो वो ऑफसेट ये यहाँ पे प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो इंटरप्ट गेट में हमारे पास दो चीजें मेन है, एक तो सेलेक्टर जो सेलेक्ट करेगा उस कोड सेगमेंट को जहां हमने आईएसआर लिखा है, और दूसरा इसका ऑफसेट जो, जो सेलेक्ट है कहां से उस कोड सेगमेंट में किस लोकेशन से हमारा आईएसआर स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। बाकी ये फिर वही प्रेजेंट और प्रिविलेज लेवल बिट है डीपीएल। ये टाइप, ये जो ये टाइप बिट ये शो करती है कि ये इंटरप्ट गेट है, ठीक है। जो मैंने एकदम स्टार्टिंग में जब मैंने Descriptor डिस्कस किए थे तो उसमें मैंने बहुत सारे कोड्स थे हमारे पास, तो वो अगर तुम जाके देखोगे तो उसमें देखना ये वाला जो कोड है 1110, यानी ये हमारा है ई। तो जीरो ई, ई जो कोड है हमारा वो इंटरप्ट गेट के लिए, और ये जो हमारा फाइव कोड है वो टास्क गेट के लिए, ठीक है। इस टाइप से हमारे पास अलग-अलग गेट, अलग-अलग डिस्क्रिप्टर के लिए अलग-अलग कोड होते हैं। जो ये वाला टाइप है ये डिफाइन करता है कि डिस्क्रिप्टर हमारा कौन सा वाला डिस्क्रिप्टर है। जैसे ये जो फर्स्ट बिट जीरो है, ये जीरो ये बता रही है कि ये सिस्टम डिस्क्रिप्टर है, यूजर डिस्क्रिप्टर नहीं है। यूजर डिस्क्रिप्टर में ये बिट वन होती थी। यूजर डिस्क्रिप्टर यानी data, data segment, code segment और एक्स्ट्रा सेगमेंट या फिर वो स्टैक सेगमेंट। अगर इन तीनों में से data segment, code segment, stack segment, क्योंकि एक्स्ट्रा तो वही डेटा में ही आ जाता है, तो डेटा कोड स्टैक में से अगर कोई भी है तो ये वाली बिट हमारी वन होती थी हमेशा, याद है ना सेगमेंट डिस्क्रिप्टर जब हम लोगों ने डिस्कस किया था, सूबेदार जब हमने डिस्कस किया था, तो ये वाली बिट हमारी वन होती थी। तो यहाँ ये जीरो, इसका मतलब अब ये यूजर सेगमेंट नहीं, अब ये सिस्टम वाले सेगमेंट्स हैं। तो सिस्टम वाले सेगमेंट में इंटरप्ट डिस्क्रिप्टर टेबल्स, मतलब इंटरप्ट डिस्क्रिप्टर और task gate descriptor, task state segment descriptor, ये सारी चीजें हमारे पास सिस्टम वाले में आती है, ठीक है। समझ में आया इंटरप्ट गेट का, इंटरप्ट गेट डिस्क्रिप्टर का फॉर्मेट कि यहाँ पे हमारे पास ऑफसेट होगा थर्टी टू बिट का और सेलेक्टर होगा एक जो उस कोड सेगमेंट को सेलेक्ट करेगा जहां हमारा आईएसआर लिखा हुआ है। क्लियर? चलो अब हमारे पास लास्ट में ट्रैप गेट है। ट्रैप गेट में भी हमारे पास सेम जैसा ही है वैसे ही हमारे पास ये होगा। इसमें सिंपल एक सेलेक्टर होगा और ऑफसेट होगा, ठीक है। हमारे पास और भी कोई बिट का यहाँ कोई बहुत ज्यादा इश्यू नहीं है, बस ये इतना ही रहेगा, सही है। चलो फिर हमारे पास आता है priority. Priority among simultaneous interrupts and exception. Priority का मतलब क्या है कि अगर एक साथ दो लोग आ गए, ठीक है, आप ही के पास एक साथ दो लोग आ गए अपना काम लेकर, तो फिर आप उसमें से किसको प्रायोरिटी देंगे, ठीक है, जिसकी प्रायोरिटी आपके नजदीक हाई होगी, ऑब्वियस सी बात है, है ना। जैसे आपके अब्बा का भी कॉल आ रहा है एक फोन पे और दूसरे फोन पे आपके दोस्त का कॉल आ रहा है, तो आप किसका फोन पहले उठाएंगे, फादर का उठाएंगे या दोस्त का फोन उठाएंगे? ऑब्वियस सी बात है फादर का ही उठाएंगे। अगर दोस्त का उठा रहे हो तो बहुत गलत कर रहे हो, समझ रहे हो तुम, फादर ज्यादा इंपॉर्टेंट है ना। हाँ, तो <laughs> ऑब्वियसली बात है कि भाई फादर का फोन ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उनका उठाना, वो अब्बा है, अब्बा बाप बाप होता है, सही है, तो उनका फोन उठाना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर दो चीजें एक साथ आ गई तो प्रायोरिटी किसको देनी है, मतलब किसका काम पहले होगा, जिसकी प्रायोरिटी ज्यादा होगी, ठीक है। तो ये इसलिए हमारे पास है यहाँ पर प्रायोरिटी टेबल। जैसे अब ये तो बिल्कुल मतलब खुली हुई बात है कि एनएमआई और आईएनटीआर, वो तो समझ में आ ही रहा है कि एनएमआई फास्ट भी है, तेज मतलब वेक्टर्ड भी है, फास्ट भी है और मतलब ज्यादा प्रायोरिटी की भी है, तो ऑब्वियस सी बात है कि एनएमआई और एनटीआर में से दोनों में से कोई भी आएगा तो पहले एनएमआई को सर्विस मिलेगी, सही है, क्लियर है। उसके अलावा तो आईएनटीआर जो है हमारी वो बेचारी सबसे क्या कह सकते हैं, सबसे गरीब इंटरप्ट है, सही है, उसका कोई पुरसाने हाल नहीं है, जो चाहे उसको बंद कर देता है, कोई भी इंटरप्ट आई सबसे पहले वो बंद होगी, उसको उसका कोई मतलब उसको बिल्कुल सबसे आखिर में उसको बेचारी को सर्विस मिलती है, सही है, सबसे लोएस्ट प्रायोरिटी पे रहती है हमारी I N T I N T R interrupt, ठीक है। बाकी सारी इंटरप्ट हमारी हायर प्रायोरिटी पे है, लेकिन उसमें हमारे पास सीक्वेंस है। देखो वैसे तो एनएमआई हमारी हायर प्रायोरिटी पे रहती है, लेकिन अगर बाई चांस हमारे पास कोई सिस्टम में फॉल्ट जनरेट हो गया तो उस फॉल्ट को रिमूव करना ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। समझ आई बात? तो उस फॉल्ट को रिमूव करना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, इसलिए फॉल्ट जो है ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे पास, इसकी प्रायोरिटी सबसे हाई होती है, except debug fault. Debug fault का क्या मतलब है कि जब हम प्रोग्राम को डीबग कर रहे हैं उसमें जो फॉल्ट आ रहा है तो वो तो हम लोग डिबगिंग कर रहे हैं ना, प्रोग्राम रन थोड़ी कर रहे हैं। प्रोग्राम रनिंग में कोई फॉल्ट आएगा तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है। डिबगिंग में तो हमें पता ही है फॉल्ट आना ही है, तो वो उसकी मतलब बहुत ज्यादा प्रायोरिटी नहीं है, लेकिन कोई रनिंग में फॉल्ट हो तो उसकी हाईएस्ट प्रायोरिटी। उसके अलावा फिर ट्रैप इंस्ट्रक्शंस, ये डिबग फॉल्ट के अलावा मतलब जो है ट्रैप इंस्ट्रक्शन जो होती है, जो ट्रैप फॉल्ट है हमारे, कि जिसमें यूजर का इनपुट चाहिए, ठीक है। तो अब इसकी प्रायोरिटी ज्यादा है कि एक बाहर से कोई डिवाइस एक्सेस करना चाह रहा है और एक हम यूजर से इनपुट चाह रहे हैं। तो अब यूजर इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैं प्रोग्रामर हूं, मैंने प्रोग्राम लिखा है ना, मैं मालिक हूं, तो मेरी बात पहले सुनी जाएगी, तो इसलिए यूजर इंपॉर्टेंट है प्रोग्राम के लिए। तो यूजर की जो इंटरप्ट है वो ज्यादा प्रायोरिटी पे है बाकी बाहर वाली चीजों की इंटरप्ट, ठीक है। फिर debug trap for this instruction, debug fault for next instruction, ये सारी चीजें, ठीक है, ये तुम लोग देख लेना क्या है। इसके अलावा वही है कि अगर एनएमआई और आईएनटीआर दोनों आ रही है तो पहले एनएमआई को सर्विस मिलेगी, जब उसका सर्विस रूटीन खत्म हो जाएगा तब फिर वो आईएनटीआर को सर्विस देगा। क्लियर है? प्रायोरिटी तो तुम लोग जानते हो यार, लाइफ में प्रायोरिटीज का बहुत बड़ा खेल है, सही है। क्या प्रायोरिटीज हैं आपकी, ये बहुत इंपॉर्टेंट जो है मैटर करता है कि आपकी लाइफ कहाँ जाएगी। अगर आपकी जो है प्रायोरिटी मूवीज देखना, खेलना, दोस्तों के साथ घूमना है तो आपकी लाइफ का एक डायरेक्शन अलग होगा, और अगर आपकी प्रायोरिटी अच्छे मार्क्स लाना, माँ बाप को खुश रखना, वो चीज़ें, तो आपकी लाइफ का एक अलग डायरेक्शन होगा। तो प्रायोरिटीज बहुत मैटर करती हैं दोस्त। चलिए, तो लास्ट में फिर हमारे पास है interrupt task and interrupt procedures. तो इंटरप्ट प्रोसीजर और इंटरप्ट टास्क, प्रोसीजर हमारा सिंपल प्रोग्राम होता है और टास्क का मतलब ये है कि पूरा टास्क। तो इंटरप्ट प्रोसीजर का मतलब ये है कि हमारा जो इंटरप्ट आईडीटी है, हमारी इंटरप्ट डिस्क्रिप्टर टेबल, तो हम हमारी जो इंटरप्ट आई है वो उसमें से किसी ऐसे इंटरप्ट को आ, किसी ऐसे डिस्क्रिप्टर को सेलेक्ट कर रही है जो किसी सेगमेंट डिस्क्रिप्टर की तरफ पॉइंट कर रहा है। देखो हमारे पास यहाँ पर जो इंटरप्ट गेट है इसमें सेलेक्टर है, अगर ये सेलेक्टर किसी सेगमेंट डिस्क्रिप्टर को सेलेक्ट कर रहा है, किसी कोड सेगमेंट को सेलेक्ट कर रहा है, ठीक है, तो हमारा उसको हम कहते हैं अपना इंटरप्ट प्रोसीजर, सही है। एक नॉर्मल प्रोसीजर होगा। The selector of the gate points to an executable segment descriptor. Executable segment यानी code segment, code segment descriptor in either the GDT और द करंट एलडीटी, चाहे वो ग्लोबल डिस्क्रिप्टर टेबल में हो या अभी जो लोकल डिस्क्रिप्टर टेबल है उसमें हो। अगर वो कोड सेगमेंट को पॉइंट कर रहा है तो हम उसको कहते हैं इंटरप्ट प्रोसीजर्स। इंटरप्ट टास्क किसे कहेंगे? इंटरप्ट टास्क कहते हैं जब वो इसको टास्क गेट जो था हमारा आईडीटी में, आईडीटी में हमारे पास टास्क गेट भी, इंटरप्ट गेट भी, ट्रैप गेट भी, डिपेंड करता है, हम ही तो रख रहे हैं, हम चाहे जो रख दें, होना चाहिए डिस्क्रिप्टर, लेकिन डिस्क्रिप्टर के अलावा कुछ नहीं रख सकते, है ना। तो अगर हम हमारी जो इंटरप्ट है वो किसी टास्क गेट को पॉइंट कर रही है, इसका मतलब वो किसी टीएसएस के डिस्क्रिप्टर को पॉइंट कर रहा है, इसका मतलब कि अब टास्क स्विचिंग होगी, तो इसको हम कहेंगे इंटरप्ट टास्क। तो जब इंटरप्ट टास्क आएगा, a task gate IDT points directly to a task, that is the selector of the gate points to TSS descriptor in GDT, क्योंकि टीएसएस आई डिस्क्रिप्टर हमारे पास जीडीटी में होते हैं। Handling an interrupt with a separate task offers two advantages.
अलग से अगर हम लोग इंटरप्ट टास्क यूज कर रहे हैं तो उसके दो एडवांटेजेस हैं। पहली चीज क्या है, the entire context is save automatically, कि अब जो हम लोग कर रहे थे कि पहले स्टैक में सेव होगा, पहले फ्लैग सेव होगा, सीएसएस सेव होगा, ईएसपी सेव होगा, कुछ मसला नहीं है, अब पूरा पूरा टास्क ही सेव हो जाएगा अलग से, एक पूरे टास्क स्टेट सेगमेंट के अंदर। सही है, ये जो हम छोड़ के आ रहे हैं पूरा पूरा अलग से सेव हो जाएगा, तो हमारा सारा का सारा कॉन्टेक्स्ट सेव रहेगा इसके अंदर वैसा का वैसा ही। ठीक है, उसके अलावा the interrupt handler can be isolated from other task by giving it a separate address space either via its LDD और वाया इट्स पेज डायरेक्टरी। कि अब जो हमारा नया टास्क स्टेट सेगमेंट है, ऑब्वियसली वो नया टास्क है तो उसके लिए एक अलग एड्रेस स्पेस होगा पूरा का पूरा, तो ये इस वाले एड्रेस स्पेस से इधर की जो मेमोरी स्पेसेस थी उनके साथ कोई छेड़खानी नहीं करेगा, वो एक अपने अलग, अलग एड्रेस स्पेस में चलेगा। जब वो फाइनली खत्म हो जाएगा तो वहां से हमारा टास्क वापस स्विच करके मेन प्रोग्राम के अंदर आ जाएगा। ठीक है, क्लियर है चीजें अभी तक? चलो, तो ये यहां पे आपका सिक्स यूनिट का 80% कंप्लीट हो गया। ठीक है, interrupts क्या होती हैं, एक्सेप्शंस क्या होती हैं, how to enable, how to disable interrupts, उसके अलावा इंटरप्ट टास्क, Interrupt Procedures, उसके अलावा प्रायोरिटीज क्या होती हैं interrupts के अंदर, आईडीटी क्या होती है। आईडीटी जो है वो मैंने पहले से एक वीडियो बना रखी है, उसमें जाके चेक कर लो, मैं लिंक छोड़ दूंगा डिस्क्रिप्शन में। आईडीटी और आईडीटीआर, इंटरप्ट डिस्क्रिप्टर टेबल और इंटरप्ट डिस्क्रिप्टर रजिस्टर, ठीक है, वो वो दोनों वहां पे IDT Gate Descriptor मैंने यहाँ एक्सप्लेन कर दिया है। इसके अलावा फिर प्रोसेसिंग एंड interrupts, कैसे हम लोग जो इंटरप्ट आ रही है उसको कैसे हैंडल करते हैं, फिर exception कंडीशंस क्या होती हैं, उसके अलावा अनेबलिंग, डिसेबलिंग, ये सारी चीजें हम लोग क्लियरली, अ, डिस्कस कर चुके हैं। तो उम्मीद करता हूं कि तुम लोग को क्लियर होगा, नहीं है तो देखो एक बार में नहीं होगा, मैं बता रहा हूं तुम लोग को। मैं भी ये लेक्चर्स है ना दो तीन बार पढ़ता हूँ पीपीटी को ही, कि मैंने क्या लिखा है, क्या बताना है, क्या नहीं बताना, समझ लो। तो दो तीन बार ये वीडियोस तुम्हें देखनी पड़ेंगी, सही है। लेकिन देखो बहुत लंबी लंबी वीडियोस नहीं है, मुश्किल से सोते सोते भी तुम लोग देख लोगे तो भी तुम लोग को समझ में आ जाएगा। एक बार बस गौर से देख के अगर हो सके तो नोट्स बना लो, बहुत अच्छा है, वरना इन पीपीटीज को प्रिंट करा लो एटलीस्ट, और फिर उस पर अपना जो भी तुम्हें मार्क करना है वो तुम लोग उधर से मार्क करते रहो। तो ये एग्जाम में तुम्हारे रिवीजन के लिए बहुत आसानी हो जाएगी इसमें, ठीक है, क्योंकि एग्जाम के टाइम पे मुश्किल हो जाएगा कि बैठ के वीडियो देखो तुम, एग्जाम के टाइम में इतना प्रेशर होता है कि बस पन्ने पलटने का दिल करता है, समझ गए। तो ये पीपीटीज जो मैं दे रहा हूँ पीडीएफ, इनको प्रिंट करा लो, इस पे अपना मार्क लिखते रहो जो भी है, तो उस टाइम पे रिवीजन में आसानी हो जाएगी, सही है। तो चलो नेक्स्ट लेक्चर में इसका फाइनल टॉपिक डिस्कस करेंगे, सिक्स यूनिट खत्म करते हैं इसके बाद, ठीक है। तो चलो मिलते हैं आप अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बाय।